नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आपका स्वागत है GRAND LEAGUE GURU पे। तो दोस्तों जो लोग चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, Telegram चैनल के साथ अगर जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन से आपको मिल जाएगा। एंड uh, कल भी बहुत बढ़िया गया था, निकल कैरे को किसी ने शायद ग्रैंड लीग का कैप्टन सजेस्ट नहीं किया था, अपन ने किया था। बेट्स को बॉलिंग फर्स्ट ट्राई करने के लिए कहा था, वो भी चली। तो दोनों मैच कवर किया, अभी तक बहुत ही बढ़िया जाना चाहिए। एंड ये भी मैच कोशिश करेंगे अच्छा खासा जो है एनालिसिस वीडियो देने के लिए। वैसे आप में से कितने लोगों ने कल वीडियो देखने के बाद निकल करे को जो है ग्रैंड लीग में कैप्टन सजे ट्राई किया था, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और किसने ट्राई नहीं किया था वो भी बताइएगा। देखो जो लोग चैनल पे नए हो, ये एक ऐसा चैनल है जहाँ पे आपको लूटा नहीं जाता। एक भाई ने कहा कि हम लोग सब मिलकर DREAM 11 को लूटते हैं, वो कमेंट मेरे को बड़ा अच्छा लगा। किसने कमेंट किया था वो? तो चलो let's start, थोड़ा सा स्टार्ट दिखा देते हैं, उसके बाद अपन बाकी बातें करेंगे। देखो चेंजेस कुछ खास होना नहीं चाहिए, ऑलमोस्ट सेम ही कॉम्बिनेशन uh, के साथ जाना चाहिए। एंड uh, बाकी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैक उल्वर्ट, मैग्रथ, प्रिडन गस्ट, उसके बाद Penney, Patterson, Bursby, Willington, Megan Schutt, Brown, Musakwe, ये सब है। पेरी, आर्मिटेज, ब्राइस, गार्डनर, बाकी देख लीजिएगा। अब इस ग्राउंड इन्फो बैटिंग फर्स्ट करते हुए तीन में चार में से तीन मैच जीती हुई है टीम ने। एंड एडिलेड का जो है यहाँ पे आउट ऑफ दस जो है इन्होंने आठ जीता है, तो ऑफ कोर्स उन्हीं को फेवरेट बनाएंगे, एएस को ही फेवरेट बनाएंगे। वही सिडनी का अगर देखा जाए यहाँ पे कुछ 57-58% विनिंग रेशियो है, वो भी ठीक है। अब हेड टू हेड रिकॉर्ड में एएस आठ एंड एसएस जो है बारह, बट लास्ट चार मैच में एडिलेड जो है बिल्कुल मतलब बहुत बढ़िया किया था। इस ग्राउंड पे अगर देखा जाए तो वो भी एएस का दो एंड एसएस का एक। स्पिनर पेसर उतना खा मतलब प्रॉब्लम नहीं है, स्पिनर पेसर ऑलमोस्ट ठीक ही है, एक ही जैसा है, तो वो ठीक ही है। अब जाके बाकी जो है यहाँ पे हम लोग देख लेंगे कि ये वाला कैसा है, I mean head to head and ground stat वो हम लोग देख लेंगे, तो उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो मैक बहन जो है बैटिंग सेकंड, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। इवन इस ग्राउंड पे भी मैक का रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। बैटिंग सेकंड में मोस्ट प्रोबेबली ऑटोमेटिक चॉइस होंगी, बट बैटिंग सेक्शन आजकल आप लोग जानते हो कि ये DREAM 11 का जो सीन है वहाँ पे बैटर को अगर ड्रॉप करोगे, बैटर अगर 20-25 रन बनाएगी तो प्रॉब्लम नहीं है, 30 भी बनाएगी तो प्रॉब्लम नहीं है, अगर बाकी 10 प्लेयर आपके जो है ड्रीम टीम का हिस्सा है तो। बट वुमेंस मैच में 11 प्लेयर ही लगाने पड़ते हैं मेगा के लिए। उल्वर्ट इस टीम के अगेंस्ट बहुत ही घटिया प्रदर्शन अभी तक रहा।
बट फॉर्म काफ़ी बढ़िया था लास्ट वर्ल्ड कप में, एंड वहाँ पे ये बहुत बड़ी बैटर है तो कुछ भी कर सकती है। बट इस ग्राउंड पे भी अगर देखोगे तो उतना खास नहीं है, तो डेफिनेटली ये ऑटोमेटिक पिक तो नहीं है। फिफ्टी टू मेंबर्स स्मॉल लीग में रिस्क अगर लेना है तो इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर बार आउट हो जाए, बट हाँ ज़्यादातर टाइम पे जो है यही होगा। मतलब इस मैच में अगर चलती है तो नेक्स्ट हेड टू हेड अगर इसी ग्राउंड में होता है तो वहाँ पे ड्रॉप <laughs> कीजिएगा, अगर 99% भी सिलेक्शन है तो वहाँ पे ज़रूर फ्लॉप होंगी। टी मैग्रथ अगेन बॉलिंग कर रही है, वो एक बहुत बढ़िया बात है, तो ऑलराउंडर वैल्यू है, लेना पड़ेगा। प्रिंट प्रिंडरगस्ट या ये जो है चार ओवर बॉलिंग कर रही है, बैटिंग कर लेती है, लेना पड़ेगा। पिन्ना ऊपर बैटिंग करेगी, मोस्ट प्रोबेबली फर्स्ट डाउन पे आएंगी, ये स्टैट पे मत जाइए, बहन जो है इस बार ऊपर बैटिंग कर रही है। एंड इस टीम के अगेंस्ट ये, ये नीचे आके भी इन्होंने थोड़ा सा एक बार रन बनाया था, बट एक ही बार। देन अगर कोई बैटर नहीं मिली तब जाके सोचेंगे, नहीं तो ड्रॉपेबल है। पैटरसन अगेन इस टीम के अगेंस्ट बहुत खास प्रदर्शन तो नहीं है अभी तक, इवन इस ग्राउंड पे भी बैटिंग सेकंड फिर भी ठीक ठाक है, बैटिंग फर्स्ट नहीं है। बर्ड्स भी इनका बॉलिंग सेकंड इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने विकेट निकाला है, बट बॉलिंग फर्स्ट बहुत ज़्यादा विकेट नहीं निकाला है। इस ग्राउंड पे अगर देखेंगे तो ठीक ठाक है, ग्यारह मैच में सात विकेट, तो कभी कभी जो है विकेटलेस चली जाती है। वेलिंगटन इस मैच में ऑटो पिक है, बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड, एक ओवर डेथ में डालते हुए दिख सकती है। मेगन शूट इस टीम के अगेंस्ट बॉलिंग फर्स्ट करते हुए तेरह मैच में सात विकेट, बहुत ही खराब प्रदर्शन है, बट इस ग्राउंड पे जो है वही बॉलिंग सेकंड इनका बढ़िया प्रदर्शन रहा है, दस मैच में पंद्रह एंड सात मैच में बारह विकेट, तो लेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा सिलेक्शन है, एक विकेट भी अगर लेती है वो भी काफ़ी है विनिंग जोन से बाहर करने के लिए। डी ब्राउन इस टीम के अगेंस्ट बढ़िया प्रदर्शन है, इस ग्राउंड पे भी ठीक ठाक है, बट टीम के अगेंस्ट बढ़िया है। मुसागवे जो है अगेन बॉलिंग फर्स्ट नंबर है, बॉलिंग सेकंड नहीं है। तो देन यहाँ पे हम लोग देखेंगे इस टीम का, इस टीम का अगर हम आ, आ, हम लोग जो देखेंगे वहाँ पे है पेरी बेबी, इनको भी मैंने कैप्टन सजेस्ट किया था फर्स्ट मैच में, नहीं ये वाला मैच मैंने शायद कवर नहीं किया था, मैंने खुद बनाया था। तो यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट इनका काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन है, बैटिंग इस ग्राउंड पे भी काफ़ी बढ़िया है, बॉलिंग कर रही है पेरी बेबी, तुम भी ऐसा निकली, मतलब जहाँ पे पैसा दिखा वहाँ पे इनको जो है बॉलिंग करना ही पड़ता है। वर्ल्ड कप में शायद कम पैसा मिल रहा था, बिग बैश में शायद पेरी बेबी को मैंने सोचा नहीं था पेरी बेबी आप भी ऐसी ही होगी, बट वर्ल्ड कप में जिन्होंने बॉलिंग नहीं करा वो इस टूर्नामेंट में फर्स्ट मैच से बॉलिंग फिट, डॉटिन भी बॉलिंग किया है फर्स्ट मैच में। वर्ल्ड कप में तो लास्ट मैच में किया था, सेकंड लास्ट एंड लास्ट, जिसमें कैप्टन सजेस्ट किया था, बट यहाँ पे आके पैसा जहाँ पे दिखता है वहाँ पे चोट, इंजरी जो है वो नहीं होता है। अपने साथ भी सेम फंडा है। चलो तो बाकी चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। आ, तो बाकी इस टीम का अगर देखेंगे तो गार्डनर अभी तक बहुत बढ़िया प्रदर्शन तो नहीं रहा, आ, बट लेना पड़ेगा, ऑलराउंडर वैल्यू है, इस ग्राउंड में काफ़ी बढ़िया है। देन चार मिचल अगेन ऑटोमेटिक पिक तो नहीं है, ड्रॉपेबल ऑटो ड्रॉप है। एक्लेस्टन इस टीम के अगेंस्ट अच्छा प्रदर्शन किया है, एक बार चार विकेट इन्होंने सेकेंड इनिंग में लिया था, वो मैच भी शायद ये लोग हार गई थी। पीटरसन थोड़ा ऊपर बैटिंग कर रही है, इनके साथ समस्या यह है मेरे भाई और बंधु, ये कभी भी आके बॉलिंग कर सकती है और इनका नंबर ऑफ ओवर्स प्रेडिक्ट कर पाना मुश्किल है। इस टीम के अगेंस्ट एक बार चार ओवर भी डाली है, ये कभी एक ओवर आके कर जाती है, तो वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम है। ये कितना ओवर डालेगी वो कह पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, बट इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने विकेट निकाला है, तो वो आप लोग याद रखिएगा। सिपल इस टीम के अगेंस्ट बॉलिंग फर्स्ट विकेटलेस गई, बॉलिंग सेकंड भी एक आधा बार विकेटलेस गई, बट ग्राउंड स्टैट काफ़ी बढ़िया है। चडल अगेन इस टीम के अगेंस्ट ठीक ठाक है, ग्राउंड पे भी बहुत ही बढ़िया है बॉलिंग सेकेंड स्पेशली। अब इनके साथ यह है कि ये उल्वर्ट का जो है विकेट लास्ट दो बार लिया है इन्होंने लास्ट ईयर, इस बार क्या करेगी अपने को क्या पता, थोड़ी अपने को बताती है, आई I mean mean, ठीक है। अब जाके चलते हैं जो अपना क्या है, इसको क्या बोलते हैं अपन, आ, ये जो हेड टू हेड नंबर्स है इनके ऊपर बात करते, सॉरी ये जो प्लेयर मैचअप है ये अपन देख लेते हैं। मेगन शोट का जो है पेरी बेबी को तीन बार, गार्डनर को दो बार, एक्लेस्टन को तीन बार, वेलिंगटन ने दो बार पेरी बेबी, एक बार एक्लेस्टन, एक बार गार्डनर, एक बार आर्मिटेज, मुसागवे एक बार गार्डनर, बार्बसी दो बार गार्डनर एंड दो बार पेरी बेबी। एंड इसके बाद जो है प्रिडनगस्ट जो है दो बार आर्मिटेज, दो बार ब्राइस, मैग्रथ बॉलिंग करेगी लेंगे। ब्राउन तीन बार पेरी बेबी को आउट किया है, दो बार गार्डनर वो भी सिर्फ चार बॉल पे, और एक बार एक्लेस्टन। चलो सही है। एंड यहाँ पे इस टीम का देख लेते हैं, ये भी यहाँ पे उल्वर्ट, पेरी बेबी ने दो बार उल्वर्ट, मैक को एक बार, पैटरसन को एक बार, गार्डनर एक बार उल्वर्ट, चार बार पैटरसन एंड इस मैच में भी पैटरसन का विकेट ये ले सकती है। मैग्रथ का विकेट तीन बार। ब्राउन ये अगर खेलती है तो याद रखिएगा पैटरसन को काफ़ी ज़्यादा तंग किया है। एक्लेस्टन <clears throat> उल्वर्ट को छः बार, बट रन बहुत पड़े हैं। मैक का दो बार, पैटरसन एक बार, तीन बार मैकग्राथ, चटल तीन बार उल्वर्ट जो दो बार last season I mean back to back match में इन्होंने आउट किया था। मैक ने एक बार, मैकग्राथ ने एक बार, सिपल दो बार जो है उल्वर्ट। अब जाके चलते हैं यहाँ पे एक बेस कॉम्बिनेशन अपन दिखाएंगे एंड उसके बाद जो है बाकी बातें करेंगे। तो बेस कॉम्बिनेशन एक बार स्मॉल लीग का देख लीजिए, या तो 52 मेंबर तक आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, वो है ये। विकेट कीपिंग सेक्शन से ब्राइस ऑटोपिक है, एलिस पेरी, उल्वर्ट, आर्मिटेज, इनको लेके थोड़ा सा टेंशन में हूँ बट लेना पड़ रहा है, स्मॉल लीग में तो लेना ही पड़ेगा। उल्वर्ट की जगह पे बता देंगे मैक है जो कि बैटिंग सेकंड बेटर ऑप्शन है, बट उल्वर्ट बड़ी प्लेयर है, बहुत बड़ी प्लेयर है, तो वो एक समस्या है, कभी भी आके रन बना सकती है। मैग्राथ जो है इनको लेना पड़ेगा, गार्डनर, प्रेंडरगस्ट जो है इनको लेते हैं, उसके बाद मेगन शूट, एक्लेस्टन, वेलिंगटन, चटल को फिलहाल लेके रखते हैं। अब जाके यहाँ पे जो चेंजेस आप कर सकते हो एंड या जो बाकी चीज़ें आप कर सकते हो, captaincy vice captaincy no doubt Perry baby top choice है, क्योंकि बॉलिंग कर रही है, सिर्फ बॉलिंग करके या सिर्फ बैटिंग करके अपनी पेरी बेबी जो है ड्रीम टीम का कैप्टन बन सकती है। Then McGrath Gardner second एक ऑप्शन है, क्योंकि डेथ में डालेगी तो दो विकेट कभी भी निकाल सकती है, उसके बाद 10-12 रन तो सीधा सीधा ड्रीम टीम का वाइस कैप्टन। मैग्राथ एक ऑप्शन है, अगेन बॉलिंग कर रही है। इसके बाद जो बाकी के ऑप्शन है तो top captaincy choice Perry, Gardner, McGrath. उसके बाद जो लोग थोड़ा एक्स्ट्रा रिस्क लेते हो या मिनी ग्रैंड लीग के लिए एक्लेस्टन एक अच्छा ऑप्शन है, captain vice captain, specially bowling first, bowling second भी इस टीम के अगेंस्ट विकेट लिया है। एंड आपके पास है वेलिंगटन, शायद बहुत सारे लोग नहीं बोलेंगे बट अपन जो है इनको as a captain vice captain back करते जाएंगे। सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा कम है ग्रैंड लीग के लिए, प्रॉपर कैप्टन वाइस कैप्टन जो ऑप्शन अगर है ये है। तो आपको जो दिया है टॉप चॉइस कैप्टनसी के लिए Perry baby and Gardner and McGrath, vice captain या कैप्टन के लिए बाकी पांच जो है Ecclestone and Wellington, specially Wellington grand league के लिए। एंड uh, शायद मैं अकेला बंदा हूँ, निकल कैरे को आपको दिया है तो। एंड लास्ट मैच जो फर्स्ट मैच था वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया था I guess कि यहाँ पे यहाँ पे क्या लगता है कौन ड्रीम टीम का कैप्टन बनेगा, कमेंट करके बताओ, अपन भी जानते हैं। तो यहाँ पे जो है कुछ प्लेयर को लेके डिस्कस करना है, तो ग्यारह प्लेयर का एक बेस कॉम्बिनेशन दिया है। पैटरसन देखो, अगर सिर्फ विकेट कीपिंग का पॉइंट से जज होगा तो वो बोल पाना मुश्किल है। ब्राइस ने अभी तक इनको फेस नहीं किया है, बट पैटरसन जो है इनका रिकॉर्ड ख़राब है, तो जिनको लगता है कि ब्राइस बहुत ज़्यादा रन नहीं मारेगी वो अगर पैटरसन को ट्राई करना चाहे तो कर सकते हो, बट मैं ऐसा नहीं करूँगा। पेन्ना पेन्ना का स्टैट से आई I mean mean, बता पाना मुश्किल है। बच्ची को जो है अभी तक बहुत ज़्यादा मौके नहीं मिले ऊपर बैटिंग करने का, बट ये रन बना सकती है, ये रन बना सकती है। फर्स्ट डाउन पे अगर लगातार ये खेलती रही तो एक ना एक ग्रैंड लीग आपका जो है नुकसान करवा के जाएगी, बेबी मरवा के मानेगी। देन यहाँ पे जो है बॉलिंग सेक्शन से चटल जो कि बेस्ट कॉम्बिनेशन में भी है, ये मोस्ट प्रॉब्ली रहेगी, एक विकेट तो पक्का है। उसके साथ डी ब्राउन जो है मैं इस मैच में अगेन इनको लेना पसंद करूंगा, प्रेफर करूंगा। सिपल लास्ट मैच मैंने लिया था, इस मैच में अगर आपका दिल बोल रहा है आप ले सकते हो। मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, फिलहाल तो नहीं हूँ। मुसाग में इस टीम के अगेंस्ट एक बार दो विकेट लिया है एंड अगेन एक आधा विकेट तो निकाल सकती है। के पैटरसन जो है इनको लेके गेज कर पाना टफ है कि आई I mean mean, ये कितना बनाएंगी, मतलब कितना ओवर डालेंगी, बट थर्ड डाउन पे बैटिंग कर रही है वो एक है, बट बैटिंग से बहुत ज़्यादा उम्मीद है तो नहीं है। एंड एक बात बता दे, ये पेरी बेबी का जो टीम है ये बहुत ज़्यादा डिपेंड कर रही है पेरी बेबी के बैट के ऊपर, एंड अगर पेरी बेबी नहीं है तो वहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है। तो यहाँ पे जितने भी प्लेयर्स हैं, मैं जो खुद इंटरेस्टेड हूँ डर्सी ब्राउन के ऊपर इंटरेस्टेड हूँ। नंबर वन के पैटरसन मैं श्योर नहीं हूँ, अगर मैं श्योर होता ये चार ओवर डालेगी तो मैं शायद ले लेता, बट श्योर नहीं हूँ इसीलिए तो ये दो ही प्लेयर है। पिन्ना से बेटर तो वो अच्छा, पिन्ना यहाँ पे बाई चांस ले लिया है, के मैक यहाँ पे होना चाहिए था। के मैक अगर रहेगी तो डेफिनेटली के मैक एक ट्राइबल ऑप्शन है, बैटिंग सेकंड ट्राइबल ऑप्शन है, तो अगर कोई बैटर वहाँ से लेना चाहते हो तो you can try K Mac also. तो ये है। बाकी देखो बैटर तो लेने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे भी पेरी बेबी आ जा रही है, तो बाकी भी दो बॉलर ले सकते हो अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि भर भर के विकेट गिरना चाहिए। एंड जो कि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो कर रहे हैं कि भर भर के जो है बॉलर्स ले रहे हैं, और अभी DREAM 11 का सिस्टम भी वही है, बहुत सारे लोग दो दो विकेट कीपर लेंगे विकेट कीपिंग का पॉइंट देखने के बाद, बट मेरा जो बेस कॉम्बिनेशन है वो यही है। यहाँ पे एक दो प्लेयर को निकालेंगे और यहाँ से एक दो प्लेयर को वहाँ पे ठूसेंगे, तो वो <laughs> काम हम करेंगे। I guess कि वीडियो आपको ठीक ठाक लगा हो, अच्छा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, अपने दोस्तों को चैनल पे बुलाओ। अगर कोई ना आना चाहे घर से बुला के लाओ, भाई के लिए इतना तो आप ज़रूर करोगे।
एक लाख तक पहुंचा दो, उसके बाद नहीं बोलेंगे, क्योंकि एक लाख पे मिलता है सिल्वर बटन, वो हमको चाहिए ना प्रमोशन ना कुछ, बट प्ले बटन दे दो, मेरी बच्ची बड़े होकर खेलेगी। <laughs> तो जोक्स अपार्ट, तो thank you guys, keep supporting, keep suggesting, love you all, thank you.